दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा ऐसी टॉप 5 हस्तियों के बारे में जिनके पास से गुजरने के लिए शायद हवा को भी इजाज़त लेनी पड़ेगी और जो दुनिया में सबसे ज़्यादा सुरक्षित हैं। इस लिस्ट में पहले नंबर पर ना ही दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति एलन मस्क हैं और ना ही किम जोंग। तो आखिर है कौन पहले नंबर पर जो दुनिया में सबसे ज़्यादा सुरक्षित है? जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें। तो चलिए शुरू करते हैं video. Number 5, Queen Elizabeth. Queen Elizabeth दुनिया की सबसे सुरक्षित शासक हैं और अब तक का उनका कार्यकाल काफ़ी शानदार रहा है। रॉयल घराने से ताल्लुक़ रखने वाली महारानी एलिजाबेथ का लोगों से मिलना जुलना लगा रहता है। ऐसे में उनकी सुरक्षा और भी खास हो जाती है और जब भी वो लोगों के बीच जाती हैं तो एक सीक्रेट टीम पहले से ही उस जगह की हर तरीके से जांच पड़ताल करके उस जगह को सिक्योर कर लेती है। साथ ही उनकी एंट्री और एग्जिट को गुप्त रखा जाता है। महारानी को रॉयल गार्ड्स के द्वारा सुरक्षा प्रदान की जाती है। रॉयल गार्ड्स वो गार्ड होते हैं जो राजमहल और राज परिवार की सुरक्षा में तैनात रहते हैं, जिनका एकमात्र लक्ष्य उनकी सुरक्षा करना होता है। वह जब भी घर से बाहर निकलती हैं तो उनके आसपास रॉयल गार्ड्स का पूरा काफिला होता है। उनके जत्थे में सबसे आगे मोटरसाइकिल सवार होते हैं जो वी आकार में और एक निश्चित स्पीड में चलते हैं, जिनका काम रोड को क्लियर करवाना होता है। यहाँ तक कि प्रिंस जॉर्ज को स्कूल तक छोड़ने और लेने के लिए पूरा स्क्वाड जाता है। Number 4, Pope Francis. Pope Francis दुनिया के सबसे सुरक्षित धार्मिक नेता हैं। यह कैथोलिक चर्च के हेड होने के नाते इन्हें भी उतनी ही सुरक्षा प्रदान की जाती है जितनी कि किसी देश के राष्ट्र अध्यक्ष को दी जाती है। पोप दुनिया के सबसे सुरक्षित देश में रहते हैं जिसका नाम है वेटिकन सिटी। यह एक ऐसा देश है जहां पर आपको चारों तरफ भालों से लैस सिपाहियों को पाएंगे। यह सुनने में अजीब लगता है कि जहां लोग इतनी हाईटेक टेक्नोलॉजी का यूज सिक्योरिटी के लिए कर रहे हैं, वहां पर यह सिपाही केवल भालों का उपयोग करके किस तरीके की सुरक्षा कर रहे हैं। लेकिन मैं आप सबको बताना चाहूँगा कि यह कोई सामान्य व्यक्ति नहीं है। यह स्विस सेना के सबसे जाबाज सैनिकों को चुनकर बनाई गई फोर्स है और यदि कोई मुसीबत आती है तो यह उससे निपटने में काफ़ी ज़्यादा माहिर होते हैं। पोप फ्रांसिस जहाँ भी जाते हैं लोग उनको काफ़ी करीब से मिलते हैं और अपने बच्चों को पोप के करीब करते हैं और पोप की सुरक्षा में तैनात सिपाहियों को किसी भी शख्स से सख्ताई से बात करने की बिल्कुल भी इजाज़त नहीं है, क्योंकि पोप को लोगों से मिलना अच्छा लगता है। ये सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए भी पोप की सिक्योरिटी करना वाकई में काफ़ी मुश्किल काम है। नंबर 3, किम जोंग। इस लिस्ट में तीसरे स्थान पर है नॉर्थ कोरिया के तानाशाह किम जोंग।
किम जोंग की सुरक्षा में तैनात सैनिकों को चुनने की प्रक्रिया का एक दिलचस्प पहलू ये है कि सबका कद किम जोंग के लगभग बराबर होना चाहिए, यानी जब किम कार से उतरें तो वे साथ खड़े बॉडीगार्ड से छोटे या लंबे न दिखें। इनको अपने खिलाफ बात करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। साल 2013 में किम जोंग ने अपने सगे चाचा को एक केस को लेकर फांसी पर चढ़ा दिया था। इसके अलावा इन पर अपने किसी करीबी रिश्तेदार की हत्या कराने का इल्ज़ाम भी है। बात करें इनके सुरक्षा की तो इनकी सुरक्षा में 95,000 सैनिक कहीं भी कभी भी तैनात रहते हैं। किम जोंग की सुरक्षा के 3 घेरे होते हैं। बाहर देशों में जाने पर जो नेता की कार के साथ दौड़ते हैं ये सेना के ही लोग होते हैं। किम के कार से उतरते ही सेना के लोग आसपास सिमट आते हैं। ये एक किस्म का सुरक्षा घेरा होता है। किम जोंग की सुरक्षा पंक्ति में दूसरा और तीसरा घेरा गार्ड कमांड का होता है। इनकी जिम्मेदारी उस जगह की सुरक्षा पक्का करना है जहां किम जा रहे हों। इसके लिए वे किम जोंग के रास्ते से आधा मील रास्ता पहले ही तय कर चुके होते हैं और उसकी जांच कर चुके होते हैं। किम की बातचीत कहीं रिकॉर्ड ना हो और सीक्रेट बनी रहे, इसके लिए यही दूसरा और तीसरा घेरा अलग से फ़ोन की व्यवस्था करता है। इतना ही नहीं, किम जोंग का ड्राइवर भी काफ़ी एहतियात से चुना जाता है, जिसके बाद उसकी अलग से ट्रेनिंग होती है। कार पर भी कभी कंट्रोल ना जाए, इसके लिए ड्राइवर हर दम चमड़े के ग्लव्स पहने रहता है। साथ ही उनका गुप्त कोड भी होता है ताकि रोज़ आने जाने के बीच उनकी तुरंत पहचान हो सके। Number 2, Donald Trump. इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर हैं डोनाल्ड ट्रंप। वे अमेरिका के सिर्फ एक बार के राष्ट्रपति नहीं हैं, बल्कि वह एक अरबपति भी हैं, जिनके दुनिया भर में सैकड़ों बिजनेस फैले हुए हैं। उनके पास लगभग 2.5 बिलियन डॉलर की संपत्ति है। यही कारण है कि राष्ट्रपति बनने के बाद से उनकी सुरक्षा व्यवस्था पर और भी ज़्यादा ध्यान दिया गया था। जहां बराक ओबामा की सुरक्षा में हर साल करीब 16 मिलियन यूएस डॉलर को खर्च किया जाता था, वहीं डोनाल्ड ट्रंप के राष्ट्रपति बनने के बाद करीबन 29 मिलियन डॉलर से भी ज़्यादा का खर्च लगा। ये तो सिर्फ ट्रंप की सुरक्षा पर किया गया खर्च था, उनके परिवार की सुरक्षा का खर्च अलग से है। बात करें इनकी सिक्योरिटी की तो डोनाल्ड ट्रंप के अगल बगल उनका खास सुरक्षा दस्ता चलता है, जो हर आने वाले खतरे को झेलने की ताकत रखता है। इनकी सुरक्षा में स्पेशल कमांडोज के साथ साथ सबसे खतरनाक माने जाने वाला मरीन वन हेलीकॉप्टर साथ चलता है।
इस हेलीकॉप्टर पर तोप के गोले का भी कोई असर नहीं होता है, मिसाइल भी इसे भेद नहीं सकती है। यह VS-3 category का हेलीकॉप्टर है जो बेहद सुरक्षित माना जाता है। Number 1, Vladimir Putin. Vladimir Putin दुनिया के सबसे शक्तिशाली राष्ट्रपति हैं। इसके साथ ही वह दुनिया के सबसे सुरक्षित व्यक्ति भी हैं। उनकी सुरक्षा इसलिए भी खास हो जाती है कि उनके पास परमाणु हथियारों का सबसे बड़ा जखीरा है। पुतिन ने सोवियत संघ की खुफिया एजेंसी KGB में 16 सालों तक काम किया है। पुतिन के आसपास हमेशा इतनी सुरक्षा तैनात रहती है कि कोई परिंदा तक वहां पर नहीं मार सकता। रूस के राष्ट्रपति पुतिन जूडो में ब्लैक बेल्ट हैं। हालांकि पुतिन की सुरक्षा बिल्कुल सीक्रेट तरीके से की जाती है। पुतिन की सुरक्षा में जो भी गार्ड्स शामिल होते हैं उनके बारे में किसी को भी कोई भी जानकारी मालूम नहीं होती है। बता दें कि रूस के राष्ट्रपति की सुरक्षा वहां की फेडरल प्रोटेक्टिव सर्विस की जिम्मेदारी है। यह रूस की एक शक्तिशाली और आधुनिक इंटेलिजेंस हथियारों से लैस सुरक्षा टुकड़ी है। यह पूरी टुकड़ी इतनी खुफिया है कि इसके बारे में कोई भी ऑफिशियल जानकारी रूस जारी नहीं करता है। इस टुकड़ी में कुल 50,000 सैनिक हैं। ये कई दूसरे बड़े इंटेलिजेंस कारनामों को भी अंजाम देते हैं, लेकिन इनके जो रोल निर्धारित किए गए हैं उनमें पहली वरीयता राष्ट्रपति की सुरक्षा को ही दी गई है। जब पुतिन बाहर निकलते हैं तो इस टुकड़ी के जवान न सिर्फ पुतिन के साथ साथ चलते हैं, बल्कि पुतिन जिस रास्ते से गुजरने वाले हों वो उस पूरे इलाके को स्कैन करते हैं। अभी तक यह टुकड़ी कई सारे ऑपरेशनों को अंजाम दे चुकी है। इनके जत्थे में हाईटेक ड्रोन्स व कैमरों से खुफिया तरीके से दुश्मन पर दूर दूर तक नज़र रखी जाती है। पुतिन की सुरक्षा में तैनात सैनिकों को इतनी हाईफाई सुविधाएं दी गई हैं कि कोई इनको रिश्वत देकर भी नहीं खरीद सकता है। इसीलिए पुतिन दुनिया के सबसे ज़्यादा सुरक्षित व्यक्ति हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और ऐसी ही अमेजिंग वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।